हेलो दोस्तों, welcome to channel on M K work. आपका इस चैनल पे स्वागत है। विषय हिंदी, कार्यपत्रक ट्वेल्व, तिथि फाइव इलेवन टू थाउजेंड ट्वेंटी, कक्षा सेवन्थ। आज का हमारा चैप्टर है कठपुतली। आपने अपने बचपन में ज़रूर कठपुतली का खेल देखा होगा। आइए अब इस पाठ को पढ़ पढ़ते हैं। कठपुतली गुस्से से उबली, बोली ये धागे क्यों हैं मेरे पीछे आगे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँव पर छोड़ दो। इसका प्रसंग है, प्यारे बच्चों, यह कविता श्री भगवती प्रसाद मिश्र जी द्वारा रचित रचित है। मतलब श्री भगवती प्रसाद मिश्र द्वारा ये क्या है, इसकी रचना की गई है, इस कविता की रचित रचित है। इसमें उन्होंने एक कठपुतली की मनोदशा का चित्र किया है। वे कहते हैं कि कठपुतली बंधे होने के कारण दुखी है। भावार्थ है, कठपुतली गुस्से से कह कहती है कि मुझे इन धागों में क्यों बांध रखा है, इन्हें तोड़ दो और मुझे स्वतंत्र होकर जीने दो। मैं बंधन मुक्त होकर अपने पैरों पर चलना चाहती हूँ। अब नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर देकर जानिए कि आपने क्या सीखा। तो आइए अपने अब हम अपने क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। आप चाहते तो यहाँ से आंसर लिख सकते हैं। प्रश्न वन है, कठपुतली गुस्से से क्यों थी? कठपुतली गुस्से में क्यों थी? उत्तर है, कठपुतली गुस्से में इसलिए थी क्योंकि उसे धागे धागों में बांध रखा था। प्रश्न नंबर दो, कठपुतली क्या चाहती थी? उत्तर, कठपुतली बंध मुक्त होकर अपने पैरों पर चलना चाहती थी। प्रश्न नंबर तीन, कठपुतली ऐसा क्यों चाहती थी? उत्तर, कठपुतली ऐसा इसलिए चाहती थी क्योंकि उसे स्वतंत्र होकर जीना था। प्रश्न नंबर चार, कठपुतली बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता हो, होगी, सूची बनाएं। तो कठपुतली बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी? कठपुतली बनाने के लिए कपड़ा, सुई और धागा। आज की हमारी वर्कशीट बहुत ही आसान थी और जल्दी ही कंप्लीट हो गई। अगर आपको ये वीडियो या चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें और इस चैनल के साथ बने रहने के लिए इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.